आज मैं बनाने जा रही हूँ एक बहुत ही ख़ास रेसिपी, जिसको देख करके आपके भी मुंह में पानी आ सकता है। तो आप भी इसे ट्राई कीजिएगा, अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मैं बनाने जा रही हूँ महाराष्ट्र की बहुत ही स्पेशल रेसिपी, जिसको वो लोग बहुत ही ख़ास दिनों में बनाते हैं, जब भी कोई तीज त्यौहार होता है तब। और इसका नाम है PURANPOLI. और मैं भी फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ और ये सही बन गई है, मुझे लगता है। आप लोगों को कैसा लग रहा है ज़रूर बताइएगा। तो ये बिल्कुल ही नरम होनी चाहिए, जो कि मेरी भी बहुत अच्छी सी मतलब सॉफ्ट PURANPOLI बनी है। और तरीका बहुत आसान है। हेलो एवरीवन, मैं बनाने जा रही हूँ आज PURANPOLI. और ये रेसिपी दरअसल मुझे भी बहुत पसंद है, पर मैंने कभी बनाया नहीं था तो खाया भी नहीं था। अब इसको खाने के लिए बॉम्बे थोड़ी ना जाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक कप आटा और एक कप मैदा। साथ साथ में मैंने थोड़ी सी इसमें हल्दी डाली और एक चम्मच जो कुकिंग ऑयल होती है ना वो, और ठंडा पानी लेकर के इसको गूँथ लिया है। और इसको जब हम गूँथेंगे ना तो एक सॉफ्ट डो ही तैयार करेंगे। और इसमें मैदा ज़रूर डालिएगा, चाहे हाफ कप ही डालें आटे के अंदर, लेकिन ज़रूर डालिएगा। और एकदम लूज आटा आपको तैयार करना है, तभी PURANPOLI आपकी बहुत अच्छी बनेगी। नहीं तो अगर थोड़ा सा भी सख्त रहेगा तो ये PURANPOLI अच्छी नहीं बनती है। यहाँ पर मैं ले रही हूँ गुड़, और ये गुड़ की ही बनती है तो इसीलिए गुड़ लिया है मैंने यहाँ पे। मतलब गुड़ मेरे पास था, उसका मैं आपको नाप बता दूंगी कि कितना इसको लेना है। और गुड़ को क्या करना है ना, थोड़ा सा आप काट लें, जिससे कि इसको पिघलने में थोड़ा सा भी टाइम नहीं लगेगा। देखिए, वैसे तो ना PURANPOLI बनाना ऐसे लगता है कि बहुत ही आसान है और इसको हम बना ही लेंगे, लेकिन थोड़ा बहुत टेक्निक है जिसके सहारे अगर आप बनाते हैं तो आपकी PURANPOLI काफ़ी अच्छी बनके तैयार होगी। इसके साथ खाने के लिए आप बना सकते हैं आमटी, या आप चाहें तो मतलब कुछ और भी मीठा ले सकते हैं। तो चलिए, यहाँ पर एक कप मैंने गुड़ निकाल लिया है। और चना दाल को मैंने पहले ही नमक और हल्दी डाल के उबाल लिया था, तो मैं वो प्रोसेस नहीं दिखा रही हूँ। यहाँ पे बस मैंने इसको आपको मसल करके दिखा रही हूँ। तो इसको खूब अच्छे से मसलना है और एकदम पेस्ट जैसा जिससे कि बन जाए। उसके बाद एक कढ़ाई ले लेंगे और कढ़ाई में गैस के ऊपर चढ़ा के और इसमें डाल देंगे ये चने की दाल। और इसमें चने की ही दाल पड़ती है, तो आप कोई और दाल मत यूज कीजिएगा। और जो गुड़ हमने काटे थे उसको डाल दिया।
अब यहाँ पर एक आपको बड़ी मुसीबत दिखाई देगी कि ये गुड़ पिघलने लगेगा और आपको लगेगा कि ये तो ख़राब हो गया, इसका क्या करेंगे। अगर गुड़ को ज़्यादा पकाएँगे तो ये पाक हो जाएगा और नहीं तो पता नहीं कैसे ये सही होगा। तो ऐसा नहीं है, इसको तेज़ आंच पे आप चलाते रहेंगे और कुछ इस तरीके से तो ये गुड़ थोड़ी देर में पिघल के सूखने भी लगेगा और बहुत अच्छे से सूख जाता है, तो इसमें टेंशन की कोई बात नहीं है। और बहुत ज़्यादा आप इसको नहीं पकाना, नहीं तो ये काफ़ी कड़क हो जाएगा, फिर ये लड्डू जैसा बन जाएगा बिल्कुल। तो देख सकते हैं मेरा ये ठंडा हो चुका है, इसको मैं मतलब ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। और जितना हो सके उतना आप इसको मतलब मसलते रहें, जिससे कि इसमें जो चना दाल हो या कुछ भी वो एकदम बारीक पेस्ट बन जाए। यहाँ पर थोड़ी सी इलायची पाउडर और साथ में दालचीनी का पाउडर मैंने डाला है। दोनों ही चीज़ें ऑप्शनल है, चाहे तो आप सिर्फ दालचीनी या इलायची का पाउडर डालें या कुछ भी नहीं डालें, दोनों में से ही। और मतलब ऐसे डालेंगे तो खुशबू भी आएगी और TASTY भी लगेगा। तो चलिए यहाँ पर सब चीज़ों को मिला दिया है मैंने, और आप चाहें तो यहाँ पर इसके अंदर थोड़ा सा घी डाल सकते हैं, पर मैं नहीं डाल रही हूँ इसके अंदर। अब एक बार उस आटे को भी देख लेते हैं जिसको हमने गूँथ के थोड़ी देर पहले ही रख लिया था। तो देखिए काफ़ी अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया है। मैं यहाँ पे लोई बना रही हूँ और लोई बनाने के लिए आप देख सकते हैं छोटी-छोटी लोई लेनी है। और जितना बड़ा आप ये आटे का लोई लेंगे ना, उतना ही बड़ा आप जो गुड़ का लोई है वो भी लेंगे। तो यहाँ पर मतलब आटे की लोई मैं पहले ही बना के रख लेती हूँ, जिससे कि मतलब थोड़ा सा टाइम मुझे चना दाल को भी उसको मसलना है। तो यहाँ पर जब चना दाल थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसको एक बड़ी सी छन्नी में डाल के, और इसको यहाँ पे <laughs> आपको थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो काम है ना वो थोड़ा टाइम लगा के होता है। इसको धीरे धीरे करके आपको यहाँ पर खूब अच्छे से मसल मसल के छन्नी के सहारे इसका पेस्ट बाहर की तरफ निकालना है। जैसे हम कोई चीज़ छानते हैं ना, बस सेम वैसा ही, शायद मैं ठीक से नहीं बता पा रही हूँ, लेकिन कुछ इस तरीके से आपको पेस्ट बाहर की तरफ निकालना है। तो ये बिल्कुल ही महीन बारीक सा मसाला बनके तैयार हो जाएगा। इसको करने में मुझे थोड़ा टाइम लग गया तो मैंने वीडियो बीच में थोड़ी कट कर दी। और देखिए ये अब कितना नरम और टेस्ट, मतलब देखने में भी नरम है और छूने में भी बहुत ही सॉफ्ट सा है। तो ऐसा कुछ गुड़ का जो गुड़ और चने की जो दाल थी उसका लोई पेस्ट बनके तैयार हुआ है। थोड़ा सा ऊपर वाले पार्ट को मैंने अलग साइड कर दिया है। और इसके लिए आप छोटी-छोटी लोई ही बनाएं, ये जूम करके है तो इसलिए आपको बड़ा दिख रहा है। छोटी-छोटी लोई बना के और पहले से ही तैयार करके रख लें, तो चार पांच ही मेरे बने। तो चलिए अब यहाँ पर ये वाली लोई भी तैयार है और गुड़ की लोई भी तैयार है। अब इसको हम भरने का काम करेंगे। तो मैंने सूखा आटा थोड़ा सा ले लिया है और सूखे आटे में मुझे थोड़ा सा करने में सहूलियत होती है। अगर आपको तेल लगा करके करना है वो भी कर सकते हैं, लेकिन मेरा कहना है कि आप सूखे आटे से ही करें, वो ज़्यादा आसान होता है, बेलने में भी बनता है।
अब यहाँ पर एक और मतलब चीज़ है कि अगर आपका जो गुड़ है ना, गुड़ की जो गुड़ और चने की दाल का जो लोई है वो थोड़ा भी ज़्यादा होगा तो पूरी ना आपकी फट सकती है। तो आप इसे ना उतना ही रखें जितना आप आटे का लोई रखते हैं उतना, और बस बराबर से उसको मिला के और आपको बेलना है। तो मैं, मेरा तरीका थोड़ा सा हर <laughs> पराठा या पूरी बेलने का कुछ इस तरीके का है। मैं पहले थपथपा देती हूँ और उसके बाद फिर बेलती हूँ। और अगर आपसे पराठे नहीं पलट रहे हो तो आप चकला को ही घुमा घुमा करके उसका जो पराठा है वो बनाइए, PURANPOLI बनाइए, मतलब पराठा और पूरी नहीं, PURANPOLI बनाइए। और इसको मेर, मेरा वाला जो ये PURANPOLI है वो तो पलट रहा था क्योंकि मैं थोड़ा थोड़ा आटा लगा रही थी। और इसको पतला ही बनाना है, जितना पतला आप बना सकते हैं उतना पतला बनाना है, क्योंकि ये पतली पतली और नरम नरम ही अच्छी लगती है। तो चलिए इसको मैं थोड़ा सा और बड़ा करती हूँ और बड़ा करके आपको दिखाती हूँ कि कितना बड़ा हम इसको बना सकते हैं। क्योंकि हमने इसके अंदर मैदा डाला है तो बहुत अच्छे से इसकी जो PURANPOLI है वो बन जाती है। टाइम दे करके, रेस्ट दे करके इसको आप गूँथेंगे, रखेंगे तो बहुत अच्छा बन के तैयार होगा। चलिए अब मैं आपको उठा करके दिखा देती हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से ये दिख रही है। तवा को मैंने पहले से ही गर्म कर लिया है और इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा घी। तो पहले मैंने ऑयल ही लगाया है क्योंकि तवा थोड़ा सा ऐसे हो जाता है ना, घी से जलने लगता है, तो मैंने हल्का सा कुकिंग ऑयल लगा दिया है। और उसके बाद जो PURANPOLI बनाई थी वो मैंने डाल दी। अब इसको आपको सेकने में थोड़ी सी जल्दबाजी करनी पड़ेगी। अगर थोड़ा सा भी जल गया कहीं से भी तो PURANPOLI ना देखने में अच्छी लगेगी ना खाने में, तो इसलिए आप इसको धीरे धीरे करके पलटते रहें। मैंने हल्दी डाली हुई है PURANPOLI में, इसलिए थोड़ा पीला पीला सा दिख रहा है। और देखिए कैसे फूल के कुप्पा हो गई है और बहुत अच्छी बनी। मुझे विश्वास नहीं हो रहा था कि पहली बार में PURANPOLI मेरी इतनी अच्छी बन जाएगी। तो आज तो मैंने सिर्फ PURANPOLI ही मतलब ट्राई किया है। इसके साथ मैंने जो आमटी वगैरह होती है वो नहीं बनाई है, क्योंकि वो सारी चीज़ें बनाने में थोड़ा सा मुझे लग रहा था कि किसी और दिन बनाऊंगी। तो आज सिर्फ PURANPOLI और कई सारी PURANPOLI मैंने बनाई, मतलब <laughs> वो पाँच छः बन गए थे मेरे, क्योंकि मैंने लोई थोड़ी छोटी कर दी थी। तो आप लोग भी ऐसे बनाइए, खाइए। और वैसे भी अब मतलब त्यौहार आने ही वाले हैं तो उनके लिए भी आप बना करके रख सकते हैं। इसको आप स्टोर भी कर सकते हैं। इस PURANPOLI को बना करके लोग महीने महीने भी रखते हैं, जिससे कि जब भी जैसे हल्का फुल्का शाम का नाश्ता करना हो या कुछ ऐसे, तो आप बना करके खा सकते हैं। चाहे तो इसे बच्चों के लंच बॉक्स वगैरह में भी दे सकते हैं।
तो चलिए, मेरी कई सारी Puranpoli फूल फूल के बन रही थी तो इसलिए मैंने सबको थोड़ा थोड़ा <laughs> उसके मतलब ले लिए हैं। और इसके बाद आपको दिखाती हूँ कि ये बन के कैसी तैयार हुई है। तो देखिए, ये लास्ट वाली और भी ज़्यादा बनी है और इसका यही खास बात है कि जितनी ज़्यादा फूलेगी ना, उतनी ही नरम बनती है। तो बस बन गई है। अब दिखाते हैं आपको कि कुछ इस तरीके से मैंने दूध, आम, हरी चटनी के साथ इसे सर्व किया है। और आप चाहें तो आमटी भी बना लें, लेकिन मैंने ठंडा दूध थोड़ा सा आम के साथ इसे सर्व किया है। बाय।